था, क्योंकि सामरिक लिहाज से वो पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण था। चालबाजी करते हुए चीन ने भारत की पोस्ट पर हमला बोल दिया। तब चीनी सेना के सामने एक चट्टान की तरह शख्स खड़ा था, जिसकी अगुवाई में भारतीय सेना के जवानों ने चीन के छक्के छुड़ा दिए और उन्हें घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया। उस शख्स का नाम है Lieutenant General Sagat Singh, जिन्हें याद करके चीन की सेना आज भी सहम जाती है।
जाबाज ने चीन को पहली बार धूल चटाई, पाकिस्तान को पानी पिला दिया। जिस शूरवीर के नाम से आज भी दुश्मनों के पसीने छूट जाते हैं, चीन को पहली बार मात देने वाले महायोद्धा की महाकथा, Lieutenant General Sagat Singh.
गलवान घाटी में विश्वासघात की नई इबारत लिखने वाला चीन आज भी भारतीय सेना के Lieutenant General Sagat Singh का नाम सुनकर कांप उठता है। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी को पसीने छूट जाते हैं, क्योंकि Lieutenant General Sagat Singh की अगुवाई में ही उन्नीस सौ सड़सठ में भारतीय सेना ने सिक्किम के नाथुला में चीन की सेना को चारों खाने चित कर दिया था। उन्नीस सौ बासठ के बाद हवा में उड़ रहे चीन को Lieutenant General Sagat Singh की अगुवाई में सेना ने ऐसा सबक सिखाया कि वो पूरी दुनिया में मुंह दिखाने लायक नहीं रहा।
आज हम उसी महायोद्धा की गौरव गाथा आपके सामने लेकर आए हैं। आज हम Lieutenant General Sagat Singh की बहादुरी और अद्भुत युद्ध कौशल के साथ उन्नीस सौ सड़सठ में भारत के हाथों चीन की पहली बार हार की पूरी कहानी सुनाएंगे, जिसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ पैंसठ से। उन्नीस सौ पैंसठ में उस समय मेजर जनरल रहे सगत सिंह को सत्रह माउंटेन डिवीजन की कमान सौंपी गई थी। सत्रह माउंटेन डिवीजन पर भारत चीन सीमा पर सिक्किम के नाथुला बॉर्डर की रक्षा की जिम्मेदारी थी। उस समय पाकिस्तान उन्नीस सौ पैंसठ की जंग में भारत के हाथों हार की कगार पर पहुंच चुका था। फिर उसने चीन के सामने गुहार लगाई। पाकिस्तान का साथ पाकर चीन जोश में आ गया। वो सिक्किम के नाथुला पोस्ट को खाली करने के लिए भारत पर दबाव डालने लगा। दबाव बढ़ाने के लिए चीन के जवान उन्नीस सौ बासठ की तर्ज पर सिक्किम के नाथुला सीमा पर भारतीय जवानों से झड़प करने लगे। लेकिन मेजर जनरल Sagat Singh की अगुवाई में भारतीय जवानों ने चीन के सेना को धक्के देकर बंकर में वापस भेज दिया। लेकिन चीन कहां मानने वाला था। चीनी सेना की हरकतें बढ़ती जा रही थी। दरअसल ऐसा करके वो भारत के जवानों को उकसा रहे थे।
सड़सठ में जब बॉर्डर मार्क करने के लिए चाइनीज़ आर्मी हमारे इलाके के अंदर आ जाती थी, तो उसको बंद करने के लिए जो जो इंसिडेंट्स हैं जो बॉर्डर पे कि चाइनीज़ आर्मी ये कि ये बॉर्डर है, ये बॉर्डर है, तो उन्होंने बोला कि जो वाटर शेड है जो है जो, जो मैकमोहन लाइन है उस पर उन्होंने तार लगाना शुरू किया था। जब तार लगाना शुरू किया, ये अगस्त में काम शुरू हुआ, तो चाइना से काफ़ी ऑब्जेक्शन हुआ कि आप हमारी सीमा पे लगा रहे हैं। उन्होंने बोला, जनरल साहब ने बोला कि मैं अपनी सीमा पे लगा रहा हूँ और और आपका आना जाना जो आप रोज़ अंदर घुस जाते हैं, कभी ट्रेंच खोदते हैं, कभी कुछ करते हैं, उसे वो सब बंद हो जाएगा।
नाथुला पोस्ट पर चीन की सेना का दबाव बढ़ता जा रहा था। उन्नीस सौ बासठ की जंग के नतीजों से उनका गुरूर सातवें आसमान पर था।
तब सगत सिंह के पास दो विकल्प थे। पहला कि वो सेना के आदेश की अक्षरशः पालना करते हुए पोस्ट खाली कर दे। दूसरा विकल्प मुश्किल था, जिसमें वो सेना के आदेश की नाफरमानी कर पोस्ट को बचाए। सगत सिंह ने ये मुश्किल विकल्प चुना।
सामरिक नजरिए से सिक्किम का नाथुला पोस्ट भारत के लिए अहम था। उस समय ये भारत तिब्बत के बीच व्यापार का रास्ता भी था। फिर सगत सिंह ने फैसला किया कि वो किसी भी कीमत पर अपनी पोजीशन नहीं छोड़ेंगे। एक बड़ा कदम उठाते हुए उन्होंने सीमा पर कटीले तार लगाने शुरू कर दिए। ने भारत से ऐसे जवाब की उम्मीद सपने में भी नहीं की थी। सीमा पर फेंसिंग करना उनको रास नहीं आया और चीन की सेना ने भारतीय जवानों पर फायरिंग शुरू कर दी।
झगड़े शुरू हुए और ये जो जो आमने सामने चाइनीज़ आर्मी था, ये एकदम आमने सामने आते थे अपने राइफलें बेनेट के साथ लगे हुए। और जब ये तार बढ़ती गई बढ़ती गई और ये डबल होती गई, तब चाइनीज़ आर्मी ने इंडियन जो जो आर्मी थी और इसमें इंजीनियर थी, सेवेंटी इंजीनियर की कंपनी थी, वो उन पर उन्होंने फायरिंग की।
इस तरह से बिदके चीन ने अपनी सेना की एक टुकड़ी को सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को नाथुला की तरफ भेज दिया। दोनों तरफ से जमकर गोलियां, फौज तादाद में बहुत ज्यादा थी, फिर भी भारतीय जवान उनका जमकर मुकाबला करते रहे। तभी भारतीय सेना के एक सी ओ को गोली लग गई। इससे बौखलाए मेजर जनरल सगत सिंह ने एक बड़ा फैसला लेते हुए चीन पर आर्टिलरी फायर का आदेश दे दिया। नाथुला के ऊपर तैनात भारतीय तोपों ने नीचे चीन की सेना पर गोले बरसाने शुरू कर दिए।
नाथुला का जो सबसे ऊंची जगह है वहाँ पर indian army के ट्रूप्स और indian army की आर्टिलरी ऑफिसर बैठे हुए थे और उनको पूरा नीचे चाइनीज़ आर्मी का पूरा दृश्य उनके सामने आ रहा था। तो उन्होंने पूरे चाइनीज़ के जो डिफेंसेस थे और जितने भी जो रीइंफोर्समेंट्स आ रहे थे उन पर ऐसी बुरी तरह आर्टिलरी शेलिंग की और इनके ऐसा बुरा नुकसान हुआ कि सारा ऑपरेशन ख़त्म हो गया। चाइनीज़ ने बो, बोला कि आप सीज़ फायर करो। ये पहली बार है कि हमने नहीं बोला कि सीज़ फायर करो, उन्होंने बोला।
तोपों के हमले से चीन की सेना में खलबली मच गई। चीन के कमांडर ने यह उम्मीद भी नहीं की थी कि भारत की सेना तोपों का इस्तेमाल करे। सगत सिंह के युद्ध कौशल और भारतीय सेना की जाबाजी के आगे चीनी सेना टिक नहीं पाई। सौ से ज्यादा चीनी सैनिक मारे गए। फिर चीनियों ने सफेद झंडा फहराने में ही भलाई समझ के बाद आज तक चीन ने सिक्किम के नाथुला पोस्ट की तरफ आंख उठाकर देखने की हिम्मत तक नहीं की, क्योंकि ऐसा सोचते ही Lieutenant General Sagat Singh का चट्टान सा चेहरा आज।